Hello guys, welcome to Pathfinder. So जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम लोग pathfinder पे आपके लिए UPSC 2021 का एक current affairs crash course run कर रहे हैं। तो उसी में हमने species in news का एक ऑलरेडी सेट आपके सामने पेश कर दिया था। I am sure आपने अभी तक वो देख लिया होगा। अगर नहीं देखा है जाकर उसको जरूर देखें। आपको कुछ नहीं करना, आपको सर्च करना है species in news pathfinder के नाम से और सबसे पहला लिंक आपका आएगा, वहां पे जाकर आप उसको देख सकते हैं। अब आपके सामने हम लोग पेश कर रहे हैं set number two and this is the final set जो कि हमारे लिए रेलिवेंट है फॉर UPSC 2021। कुल मिला के दो सेट्स में हमने इस पूरे के पूरे जो भी प्रजातियां पिछले एक साल में सुर्खियों में रही हैं उनको कवर कर लिया है। ऑल्सो हमारे द्वारा इंडियन ज्योग्राफी का कोर्स लॉन्च होने वाला है जो कि सेकेंड जून को शुरू होने वाला है, जिसकी क्लासेस रोजाना शाम को छह बजे हुआ करेंगी। अगर आप लोग एक भी क्लास मिस नहीं करना चाहते हैं तो दो जून के पहले पहले इस कोर्स में एनरोल कर लीजिए और आपको यूज करना है मेरा promo code ANIUPSC in order to get the maximum discount possible on any of the subscriptions on Unacademy. यहाँ पर इस पर्टिकुलर कोर्स के साथ साथ आपको बताना चाहूंगा, इंडिया की top educators, दिल्ली की फैकल्टी और एक्स ब्यूरोक्रेट्स भी आपको पढ़ाएंगे। So you are not missing out on any of the educators on Unacademy. एक Subscription के माध्यम से आपको सारे के सारे एजुकेटर्स एक ही जगह पे अवेलेबल हो जाएंगे, राइट। और इसमें आपके जो प्राइजेस आते हैं दोस्तों, एक साल का जो खर्चा आता है वो 44,550 रुपीज आता है, दो साल का खर्चा 64,800 रुपीज आता है। अगर आप देखेंगे जो पर डे कॉस्ट इसका आता है that is 120 से लेकर 130 rupees per day, which is nothing. और यहां पर जो दो साल का कॉस्ट आता है ये तो और भी कम हो जाता है, ये 100 रुपीज से भी कम खर्चा आपको पड़ता है अगर आप लोग UPSC का सपना रखते हैं। I think इतना इन्वेस्टमेंट अपनी एजुकेशन के प्रति आपका देना बिल्कुल वाजिब है, बिल्कुल बनता है। बस इसमें आपको ध्यान क्या रखना है कि अगर आप मेरा कोड यूज करते हैं ANIUPSC तो मैं आपको पर्सनली गाइड करूंगा। आप मुझसे पर्सनल गाइडेंस लेना चाहते हैं तो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर टेलीग्राम पे शेयर्ड है, वहां पे जाके आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, राइट। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहली स्पीशीज जो कि हम बात करने वाले हैं that is the Ganges river dolphin. तो गेंजेस रिवर डॉल्फिन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पीशीज है। इसको लेके पहले भी UPSC सवाल पूछ चुकी है, आपके सामने ये वाला क्वेश्चन है, which one of the following is the national aquatic animal of India. तो यहां पर आपको चार ऑप्शंस दी गई थी और चारों ऑप्शंस बहुत ही कंफ्यूजिंग थी। कई सारे बच्चों ने इनफैक्ट इसमें ऑप्शन नंबर बी को सही मार्क किया था, जबकि ये गलत जवाब हुआ। यहाँ पर सही जवाब है यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी। तो सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि जो गंजेटिक डॉल्फिन है या फिर जो गंगा नदी में पाई गई डॉल्फिन है वो भारत का national aquatic animal of India माना जाता है। इसके कुछ और नाम भी हैं, इसको सुसु के नाम से भी जाना जाता है बिकॉज जब ये सांस लेती है, जब ये श्वास लेती है तो एक बहुत ही भिन्न प्रकार की आवाज पैदा करती है, जिसकी वजह से इसको सुसु के नाम से भी जाना जाता है। इसका IUCN स्टेटस दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको लेके सवाल आया नहीं है but there is a high chance कि आगे जाके इसको लेके क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इसका जो IUCN स्टेटस है वो एंडेंजर्ड है। ठीक है, आपको मालूम होगा IUCN के जो तीन तरह के स्टेटसेस आपको मालूम होने चाहिए, वल्नरेबल, एंडेंजर्ड एंड उसके बाद क्रिटिकली एंडेंजर्ड। तो आपको यू मस्ट ऑलवेज रिमेंबर कि कौन सी स्पीशीज वल्नरेबल है, कौन सी स्पीशीज एंडेंजर्ड है और कौन सी स्पीशीज क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। ये सुर्खियों में इसलिए था, आपके सामने है, पिछले साल की खबर है ये 27 मई 2020 को कि भारत की पहली डॉल्फिन ऑब्जर्वेटरी बनाई जाएगी जिसका नाम होगा Vikramshila Gangetic dolphin sanctuary in the Bhagalpur district, जो कि बिहार के प्रदेश में लोकेटेड है। इस न्यूज को भी ध्यान रखिएगा, ये चीज भी डायरेक्टली आपसे UPSC में पूछी जा सकती है कि इंडिया की पहली गैंजेटिक डॉल्फिन सैंक्चुरी कहां बनाई जा रही है, उसका नाम क्या है। इसके बारे में कुछ और चीजें आपको बताना चाहूंगा। जैसा इसका नाम है Ganges river dolphin, so basically ये आपको एक तो गेंजेस ब्रह्मपुत्रा मेघना के बेसिन में देखने को मिलती है और इसके अलावा जो कर्नाफुली संगू रिवर सिस्टम है of Nepal, India and Bangladesh, यहां पर देखने को मिल जाती है। ये सारा का सारा जो बेसिन है, आप कह सकते हैं कि हमारी नदी गंगा का ही बड़ा बेसिन है जिसमें मेनली आपको ये वाली डॉल्फिन देखने को मिलती हैं। अब देखिए ये जनरली कहाँ पे पाई जाती हैं, वहां पर भी ये जो गहरा पानी होता है वहां पर देखने को मिलती हैं and mainly they are found around the confluence of rivers, यानी कि जहां पर एक से अधिक नदी आके मिलती हो ना, तो जैसे मान लीजिए ये नदियां मिल रही हैं तो ये अक्सर ऐसे पॉइंट्स पे ही आपको देखने को मिलती हैं। और इनकी एक और बहुत ही खास चीज़ क्या है कि ये केवल और केवल फ्रेश वाटर में ही देखने को मिलेंगी, यानी कि आपको समुद्री पानी में जो खारा पानी होता है वहां पर आपको देखने को नहीं मिलती हैं। और ये ब्लाइंड होती हैं, ये भी इनकी एक खास विशेषता है, इसको भी आप ध्यान रखिए। The Gangetic river dolphins are mainly blind. Now next बात कर लेते हैं फिशिंग कैट के बारे में। ये भी एक बहुत इंटरेस्टिंग तरह का एनिमल है जो कि फिलहाल रिसेंटली सुर्खियों में था। ये क्यों सुर्खियों में था उसके बारे में तो बातचीत करेंगे ही करेंगे, लेकिन इसकी कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हम बात करेंगे कि इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है और ये रिसेंटली किस चीज के लिए जाना जाता है। अब देखिए सबसे पहले ये सुर्खियों में क्यों था। जो चिलिका डेवलपमेंट अथॉरिटी है, चिलिका डेवलपमेंट अथॉरिटी आपको मालूम होगा ओडिशा में लोकेटेड है, इन्होंने फिशिंग कैट को अपना ब्रांड एम्बेसडर डिक्लेयर कर दिया है। तो ये भी एक बड़ी नई सी चीज है कि एक जानवर को, एक प्रजाति को चिलिका लेक का ब्रांड एम्बेसडर डिक्लेयर किया गया है। Now they have not gone with a celebrity, they have not gone with a famous personality, but they have gone with a species itself. ये बताता है कि हमारा जो चिलिका डेवलपमेंट अथॉरिटी है या फिर हमारा जो इन जनरल जो फॉरेस्ट का डिपार्टमेंट है किस तरीके से एक नए पड़ाव की तरफ बढ़ रहा है। Fishing cat to be the ambassador of Chilika lake. और ये वाला जो, अ, रिसेंटली किया गया है अक्टूबर 9 2020 का ये न्यूज है। The CDA designated the fishing cat as the ambassador of Chilika lake Odisha. अब देखिए इसको लेके कुछ बेसिक चीजें आपको मालूम होनी चाहिए। सबसे पहले इसका जो आईयूसीएन स्टेटस है ये बेसिकली वल्नरेबल स्टेटस इसको कहा जाता है। 2012 की बात है, वेस्ट बंगाल की गवर्नमेंट ने फिशिंग कैट को अपना स्टेट एनिमल भी डिक्लेयर कर दिया था। तो ये बात भी आपको मालूम होनी चाहिए कि ये वेस्ट बंगाल का स्टेट एनिमल भी माना जाता है। और ये वाली बात तो आपको याद रखनी ही रखनी है, और ये वाली बात भी आपको याद रखनी ही रखनी है। इसमें थ्रेट्स क्या-क्या आते हैं, मेनली इसकी हंटिंग होती है, देखिए इसके मीट के लिए और इसके स्किन के लिए सबसे बड़ा थ्रेट तो यही है। ऑब्वियसली बाकी थ्रेट्स आपको देखने को मिलते हैं, बाकी स्पीशीज में भी इसका जो हैबिटेट लॉस है वो सब देखने को मिल रहा है। नाउ इसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग चीजें। <clears throat> अगर आप लोग इस इमेज को ध्यान से देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे कि इस फिशिंग कैट के मुंह में एक मछली है, राइट। तो ये क्या करती है कि ये एक बहुत ही फास्ट स्विमर मानी जाती है, ये बहुत ही तेजी से तैराकी कर सकती है और ये काफी ज्यादा डाइविंग भी कर सकती है सो that ये मछलियों को पकड़ सके। ये बेसिकली फ्रॉग्स को खाती है, क्रस्टेशियंस को खाती है, स्नेक्स को भी खाती है, बर्ड्स को खाती है, scavenges on carcasses of the large animals, जो मरे हुए एनिमल्स का कारकस होता है उसको भी ये खाती है। सो ये सारी की सारी इसकी कुछ पर्टिकुलर, अ, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि आपको जाननी इंपॉर्टेंट है। ये बड़ी बात एक नॉक्टर्नल वाइल्ड कैट है। नॉक्टर्नल यानी कि ये रात को जागती है और ये वाइल्ड कैट यानी कि एक जंगली कैट है। ये, ये कहाँ कहाँ पे देखने को मिलती है? भारत में मेनली आपको ये मैंग्रोव फॉरेस्ट में ही देखने को मिलती है। एक तो आपको सुंदरबंस में, दूसरा आपको चिलिका लेक में, और इसके बाद जो हमारे हिमालयाज के फुट हिल्स हैं along the Ganga and the Brahmaputra river valleys and in the Western Ghats, वहां पर भी देखने को मिल जाती है। Remember it is a wild cat, तो ये चीज भी याद रखनी है, और ये एक नॉक्टर्नल कैट है, इस चीज को भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट घड़ियाल्स की बात कर लेते हैं। घड़ियाल्स एक बड़ी इंटरेस्टिंग, अ, स्पीशीज है। इसको, इसको इंटरेस्टिंग क्यों कहा जाता है? बिकॉज ये बेसिकली एक फिश ईटिंग क्रोकोडाइल है, ठीक है, and it is among the longest of all the living crocodilians, ठीक है। तो आपको भारत में मालूम होगा कि जैसे आपका एक सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल है, एक आपके घड़ियाल हैं, और भी हैं which I am not able to recall the name, मगर है, राइट, मगर है। तो ये सारे के सारे दो तीन तरह के आपके स्पीशीज हैं जो कि आपको देखने को मिल जाते हैं। इनफैक्ट घड़ियाल्स रिसेंटली सुर्खियों में आए थे बिकॉज घड़ियाल्स की कुछ छोटी सी पॉपुलेशन हमें देखने को मिली थी ओडिशा में, और जैसे ही ये वाली चीज सामने आई थी कि घड़ियाल्स की कुछ हमें हैचलिंग्स देखने को मिली थी ओडिशा में, इससे क्या साबित हुआ कि घड़ियाल्स केवल और केवल आपके चंबल नदी में नहीं बल्कि आपके ओडिशा के स्टेट में भी देखने को मिल सकते हैं। नाउ इनकी जो मेजर पॉपुलेशन है, इनकी जो मेजर संख्या है वो आपको चंबल नदी में ही देखने को मिलती है। चंबल नदी जो कि आपकी राजस्थान मध्य प्रदेश के बॉर्डर पे देखने को मिल जाती है, या फिर इवन राजस्थान के अंदर कोटा जैसे शहरों में देखने को मिलती है, वहां पर आपके घड़ियाल्स आपको देखने को मिल जाते हैं। लेकिन इनकी सैटेलाइट पॉपुलेशन भी है। सैटेलाइट पॉपुलेशन का मतलब कि दूर दराज के इलाकों में छोटी मोटी पॉपुलेशन आपको देखने को मिलती है। जो रामगंगा रिवर है वहां पर, जो सोन की नदी है वहां पर, और जो गिरवा नदी है वहां पर भी आपको देखने को मिल जाती है। लेकिन रिमेंबर इनकी जो मेन पॉपुलेशन है वो आपको चंबल नदी के ही अंदर देखने को मिलती है। अब रिसेंटली क्या हुआ था कि 40 घड़ियाल्स को रिलीज किया गया था घाघरा रिवर में। घाघरा रिवर दोस्तों आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कौन सी नदी की ट्रिब्यूटरी है। यहां पर रिलीज किया गया था by the Bahraich forest division of Uttar Pradesh. आप यहां पे देख सकते हैं डाउन टू अर्थ की खबर है। 40 gharials released in Ghaghara river amid the lockdown, 14 मई 2020 की, आज से एग्जैक्टली एक साल पहले की बात है। इसका आईयूसीएन स्टेटस प्लीज ध्यान रखिएगा, it is a critically endangered reptile और इसकी जनसंख्या जो है, इसकी जो संख्या है ये काफी ज्यादा कम हो चुकी है।
नेक्स्ट डुगोंग की बात कर लेते हैं। डुगोंग को लेके UPSC सवाल पूछ चुकी है। घड़ियाल को लेके डायरेक्टली सवाल नहीं आया था, लेकिन घड़ियाल एक पर्टिकुलर सवाल के ऑप्शन में जरूर देखने को मिला था। डुगोंग को लेके सवाल आपके सामने है। This is the question with reference to dugong, a mammal found in India. Which of the following statements is or are correct? It is a herbivorous marine animal. It is found along the entire coast of India. It is given protection under the Schedule 1 of the WPA 1972. इसीलिए मैं आपको कई बार बताता रहता हूं, खास करके कुछ जो इंपॉर्टेंट एनिमल्स हैं, अगर कोई एनिमल WPA 1972 के तहत प्रोटेक्शन दी गई है तो आपको याद होना इंपॉर्टेंट है। हम इसकी बात क्यों कर रहे हैं, ये देखिए, डुगोंग डे मनाया गया था 28 मई 2020 को। Online painting slogan and quiz competition भी हुआ था इस दिन। ये wild life institute of India के द्वारा बनाया गया था। Wild life institute of India दोस्तों, ये भारत के देहरादून में लोकेटेड इंडिया का एक प्रीमियर इंस्टीट्यूट है जो कि कई सारी स्टडीज करता है with respect to the wild life. इस क्वेश्चन का सही जवाब वैसे तो ऑप्शन नंबर 1 एंड 3 ओनली है, बट फिर भी इसकी डिस्कशन कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले डुगोंग के बारे में, ये एक मीडियम साइज मरीन मैमल है, ठीक है, मीडियम साइज है, ज्यादा बड़ा नहीं है, और मरीन यानी कि समुद्री मैमल है ये। It is the world's only vegetarian marine mammal. It is also known as the sea cow. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, सी काउ इसको कहा जाता है। Please remember this, this is the most important fact, आपको भूलना नहीं है। It is found in the warm coastal waters from East Africa to Australia, including the Red Sea, Indian Pacific, Indian Ocean and the Pacific. यानी कि ये केवल और केवल आपका जो गर्म तटीय पानी होता है वहां पर आपको देखने को मिलता है, सारे के सारे एंटायर कोस्ट ऑफ इंडिया में आपको देखने को नहीं मिलता है। इसीलिए ऑप्शन नंबर बी आपका गलत हो जाएगा, ए और सी आपका सही है, हेंस आपका option number, uh, 1 and 3 only will be the correct answer. IUCN status दोस्तों इसका वल्नरेबल है, इसको ध्यान रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अगेन। और इसके जो थ्रेट्स हैं, थ्रेट्स मेनली इसके यही हैं कि इलीगल फिशिंग एक्टिविटी होती है, वेसल के साथ कभी कभार टकरा जाता है, अनसस्टेनेबल हंटिंग या पोचिंग होती है, अनप्लान्ड टूरिज्म भी होता है। जो 2020 का वर्ल्ड डुगोंग डे बनाया गया था, इसका जो थीम था, इसका जो विषय था, इसका नाम था सेव डुगोंग सेव लाइवलीहुड। इसको ध्यान रखिएगा, इसको लेके सवाल आने के चांसेस बहुत कम हैं, ऐसे सवाल UPSC में नहीं आते हैं, बट हाँ ये सारी की सारी चीजें आपको मालूम होनी चाहिए। जो 3-4 फैक्ट्स मैंने आपको यहाँ बता दिए हैं, these are the most important facts with respect to dugong. Next दोस्तों बात कर लेते हैं हम्प बैक्ड महसीर के बारे में। देखिए इसका नाम बड़ा सिंपल है, आप यहाँ पे देख सकते हैं चार युवा हैं जिन्होंने इस पर्टिकुलर महसीर को पकड़ा हुआ है और आप देख भी सकते हैं इसका साइज कितना बड़ा है और इसी के साथ इसके कई सारे तथ्य संबंधित हैं। देखिए सबसे पहले तो इसका जो पीछे वाला फिन है ये आप देख पा रहे हैं ऑरेंज कलर का फिन है और इसीलिए इसको कभी-कभार ऑरेंज फिंड महसीर भी कहा जाता है। एक फिश में कई सारे फिन्स होते हैं, ये वाला भी आपका एक फिन है, ये वाला भी आपका एक फिन है, लेकिन जो पीछे वाला फिन है क्योंकि ये ऑरेंज कलर का है इसीलिए इसको ऑरेंज फिंड महसीर कहा जाता है। नाउ क्योंकि इसका साइज इतना बड़ा है इसीलिए इसको टाइगर ऑफ द वाटर भी कहा जाता है। अच्छा दूसरी बात, क्या ये इंडिया में हर जगह देखने को मिलती है? तो जी नहीं, ऐसा नहीं है। अगर हम देखेंगे तो भारत की जो आपकी कुछ कुछ नदियां हैं, खास करके जो साउथ इंडिया की नदियां हैं, केवल वहीं देखने को मिलती हैं और उसमें भी ये सारी की सारी नदियों में देखने को नहीं मिलता है। This is only limited to The Kaveri river basin, जो कावेरी का आपका रिवर बेसिन है दोस्तों, वहीं पर आपको केवल और केवल ये हम्प बैक्ड महसीर देखने को मिल जाती है। इसका तीसरा फैक्ट जो कि आपको ध्यान रखना है, इसका आईयूसीएन स्टेटस। इसका आईयूसीएन स्टेटस दोस्तों इट इज क्रिटिकली एंडेंजर्ड, यानी कि इसकी जो संख्या है ये काफी ज्यादा कम हो चुकी है। And it is endemic to the Western Ghats of India. Endemic यानी कि एंडेमिक का मतलब ये होता है कि only and only on this place, यानी कि ये इसके अलावा कहीं पर भी और आपको देखने को नहीं मिलती है। अब इसको लेकर बेसिकली ये चर्चा में क्यों थी, बिकॉज इसका जो स्टेटस है इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड डिक्लेयर कर दिया गया था। That is why it was being talked about. हालांकि ये खबर पुरानी है बट स्टिल ये खबर को लेकर अभी तक सवाल पूछा नहीं गया है और इसीलिए ये एक रेलिवेंट न्यूज बन जाती है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं बैंड टेल स्कॉर्पियन फिश के बारे में। बहुत ही खतरनाक मानी जाती है ये वाली स्कॉर्पियन फिश, और ये क्यों सुर्खियों में थी, क्योंकि पहली बार इसको, पिछले साल की बात है, आज से लगभग एक साल पहले की बात है, मई 31, 2020 की बात है, इसको पहली बार भारत के गल्फ ऑफ मन्नार में देखने को पाया गया था। ये वाली जो फिश है ये बहुत ही जहरीली होती है। It is a venomous marine fish, केवल आपको समुद्र में देखने को मिलती है। एंड मोर इंपॉर्टेंटली इसके अंदर जो वेनम होता है ये इसके स्पाइन्स में लोकेटेड होता है। इसके अंदर जो वेनम है इसके स्पाइन्स में, इसकी जो रीढ़ की हड्डी वाला पार्ट है वहां पर आपको देखने को मिलता है। Widespread in the tropical and the temperate seas but mostly found in the Indo-Pacific region. तो मेनली आपको इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन के रीजन में ही देखने को मिलती है। अच्छा, इसकी एक और बड़ी खास बात है, ये अपने कलर को चेंज कर सकती है और ये अपने सराउंडिंग के साथ ब्लेंड कर सकती है। इसको हम अगर अंग्रेजी में कहें तो केमोफ्लाज करने की जो इसकी कैपेसिटी है वो काफी बेहतरीन है। ये सुर्खियों में इसलिए थी बिकॉज ये पहली बार इंडियन वाटर्स में देखने को मिली थी near the Gulf of Mannar. Next दो तीन चीजें आपको बताऊंगा। यहाँ पर सिंगल सेल मरीन ऑर्गेनिजम्स हैं। सबसे पहले तो आपके कोकोलिथोफोर्स हैं। कोकोलिथोफोर्स पहली बार तो नहीं है सुर्खियों में, ये हर बार ही कुछ ना कुछ इसको लेके चर्चा होती रहती है। ये इसके बारे में हम बात क्यों कर रहे हैं, बिकॉज क्लाइमेट चेंज ने क्या किया है ना, कोकोलिथोफोर्स का जो कैल्सिफिकेशन का रेट है इसको काफी हद तक बदल दिया है। It has resulted in the decrease in the concentration of oceanic calcium carbonate in the southern Indian Ocean, और इसीलिए इसकी हम बातचीत कर रहे हैं। ये कोकोलिथोफोर्स होते क्या हैं? ये बेसिकली दोस्तों सिंगल सेल्ड एल्गी हैं which is living in the upper layers of the world's oceans. तो वर्ल्ड की जो दुनिया भर की समुद्र हैं उनकी जो सबसे ऊपर की लेयर होती है ना, वहां पर देखने को मिलते हैं। और ये calcify marine phytoplankton and help in removing carbon dioxide from atmosphere and the ocean. अच्छा दोस्तों, ये खुद फाइटोप्लैंक्टन्स नहीं होते हैं। आपने नाम सुना होगा फाइटोप्लैंक्टन्स के बारे में, ठीक है, जो बिल्कुल बेसिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि आपके ओशन उसमें पाए जाते हैं पूरे के पूरे एनवायरनमेंट में। और आपने नाम सुना होगा जू प्लैंक्टन्स के बारे में, राइट। तो फाइटोप्लैंक्टन्स आपके क्या होते हैं? फाइटोप्लैंक्टन्स आपके प्राइमरी प्रोड्यूसर्स होते हैं। ये उन फाइटो को कैल्सिफाई करते हैं और उन फाइटोप्लैंक्टन्स को कैल्सिफाई करने के बाद ये बेसिकली काम क्या करते हैं, जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको एटमॉस्फेयर और ओशन में से रिमूव करने में हेल्प करते हैं। जो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड है उसके साथ जाके ये जुड़ जाते हैं, जिसकी वजह से क्या प्रोड्यूस होता है, कैल्शियम कार्बोनेट प्रोड्यूस होता है। और अगर कैल्शियम कार्बोनेट प्रोड्यूस होगा तो बेसिकली आपका जो कार्बन डाइऑक्साइड है ओशन और एटमॉस्फेयर में वो कम हो जाएगा। लेकिन जो नई स्टडी सामने आई थी उसके अनुसार बेसिकली कैल्शियम कार्बोनेट की कंसंट्रेशन कम होती हुई नजर आई। इसका मतलब कोकोलिथोफोर्स यहाँ पर प्रॉपरली कैल्सिफाई नहीं कर पा रहे हैं, इसका मतलब कि इनका जो कैल्सिफिकेशन का रेट है ये कम हुआ है। तो I think अब आप समझ पाए होंगे कि बेसिकली क्लाइमेट चेंज हुआ, क्लाइमेट चेंज की वजह से कोकोलिथोफोर्स की जो कैल्सिफिकेशन का रेट था उसमें ऑल्ट्रेशन हुई, और क्योंकि कैल्सिफिकेशन के रेट में ऑल्ट्रेशन हुई इसका मतलब सी ए सी ओ थ्री उतना नहीं बन पा रहा है। ये पूरी कहानी है जो कि आपको यहाँ पर समझनी है। लेकिन ये खुद फाइटोप्लैंक्टन्स नहीं होते हैं, ये फाइटोप्लैंक्टन्स को जाके कैल्सिफाई करते हैं। दूसरे नंबर पर आपको ध्यान देना है नॉक्टिलुका सिंटिलैंस के बारे में। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट स्पीशीज है, बहुत important single celled marine organisms हैं। ये वाले जो ऑर्गेनिजम्स हैं आप यहाँ पे इस फोटो में देख सकते हैं, ये किस तरीके से नीले रंग की आपको चीजें नजर आ रही होंगी। These are unicellular marine organisms which exhibit bioluminescence when disturbed. अगर ये डिस्टर्ब होते हैं तो ये सडनली एक तरह की बायोल्यूमिनेसेंस, एक तरह की लाइट को एमिट करते हैं, जिसकी वजह से ये वाली आपको लाइट्स देखने को मिल जाती हैं। ये क्या काम करते हैं? ये बेसिकली ग्रेज करते हैं दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के ऊपर, which are larvae, fish, eggs and diatoms. The blooms of Noctiluca scintillans, commonly known as sea sparkle, are being witnessed along the coast of Maharashtra and Karnataka. इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर जो यूनिसेलुलर मरीन ऑर्गेनिजम्स हैं उनको कुछ ना कुछ डिस्टर्ब किया गया है, इसीलिए आपको सडनली ये वाली जो लाइटिंग्स थी महाराष्ट्र और कर्नाटका के तटों पर देखने को मिल रही थी। The toxic blooms of scintillans are being linked to massive fish and marine invertebrate kill. अगर ये मान लीजिए, देखिए अब इसमें भी कहानी बड़ी सिंपल है कि ये किसके ऊपर जीते हैं, ये बेसिकली ग्रेजिंग करते हैं ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के ऊपर जो कि या तो लार्वी हैं या फिश हैं या एग्स हैं या डायाटम्स हैं, ठीक है। अब अगर इनकी ग्रेजिंग बढ़ रही है, इनकी मात्रा बढ़ रही है, इसका मतलब कि यहाँ पर जो मरीन इनवर्टिब्रेट है या फिर जो फिशिंग है उनकी बहुत ज़्यादा किलिंग हो रही है, जिसकी वजह से नॉक्टिलुका सिंटिलैंस की जो कंसंट्रेशन है ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। This is the story that you have to understand over here. दोनों के दोनों चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, प्रोबेबिलिटी इनके पूछे जाने की काफ़ी ज़्यादा है, तो इसीलिए प्लीज़ थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। It is important from the examination point of view, right. चलिए आगे बढ़ जाते हैं। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, कुछ बर्ड्स की बात कर लेते हैं, ये भी इंटरेस्टिंग है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को लेकर यूपीएससी आई थिंक सवाल पूछ चुकी है, लेकिन पिछले कुछ चार पांच सालों में सवाल नहीं आया है।
It is a large bird जो कि एंडेमिक है टू द इंडियन सब कॉन्टिनेंट, ठीक है। इंडिया को एंडेमिक नहीं है, इंडियन सब कॉन्टिनेंट को एंडेमिक है, यानी कि ये इंडिया में भी पाया जाता है और सब कॉन्टिनेंट के कुछ और एरियाज में भी पाया जाता है। इसकी जो बॉडी है दोस्तों ये हॉरिजॉन्टल बॉडी है, लेकिन इसकी जो टांगे होती हैं ये काफ़ी लंबी होती हैं, giving it an ostrich like appearance. आप यहाँ पे देख सकते हैं this is the great Indian bustard. अब देखिए टांगे भी इसकी लंबी हैं, इसकी जो गर्दन है ये भी काफ़ी लंबी है और इसका जो बॉडी है ये काफ़ी ज़्यादा हॉरिजॉन्टली फैली हुई है। इस पर्टिकुलर इमेज में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की जो पॉपुलेशन है एवर सिंस 1960s वो काफ़ी ज़्यादा गिर चुकी है। 1260 एक टाइम पे इनकी पॉपुलेशन थी, आज इनकी पॉपुलेशन 150 से भी कम हो चुकी है। और इनकी पॉपुलेशन आप देख सकते हैं क्योंकि इतनी कम हो चुकी है, इसका जो आईयूसीएन स्टेटस है, सबसे पहले तो आईयूसीएन स्टेटस क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। साइट्स यानी कि जो आपका convention on international trade in endangered species होता है उसमें भी इसको पहले अपेंडिक्स में रखा गया है, यानी कि हाईएस्ट लेवल की प्रोटेक्शन दी गई है। माइग्रेटरी स्पीशीज की जो कन्वेंशन है सीएमएस, वहां पर भी इसको नंबर वन अपेंडिक्स में रखा गया है, यानी कि हाईएस्ट प्रोटेक्शन दी गई है। जो डब्ल्यूपीए एक्ट है भारत का 1972 का, उसके भी पहली अनुसूची में इसको रखा गया है, यानी कि हाईएस्ट प्रोटेक्शन वहां पर भी दी गई है। And more importantly it is the state bird of Rajasthan, इसको भी ध्यान रखिएगा। इसको लेकर बेसिकली सुर्खियों में क्यों था, यहां पर एनजीटी यानी कि भारत का जो नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल है, उन्होंने ये कहा था कि जो पावर लाइंस हैं, ठीक है, जो पावर लाइंस हैं वो यहां पर जो भी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की हैबिटेट है उसके ऊपर से नहीं जानी चाहिए, उसके नीचे से जानी चाहिए कि अगर कोई पावर लाइन आप यहाँ पे बिछाने की कोशिश कर रहे हो तो जो भी इनकी हैबिटेट है उसके अंडरग्राउंड ये वाली पावर लाइंस बिछनी चाहिए। और खास रूप से अगर कोई पावर लाइन जमीन के ऊपर भी आ रही है तो वहां पर बर्ड डाइवर्टर्स बिछाए जाने चाहिए कि पंछी जब उस पर्टिकुलर पावर लाइन के पास पहुंचेगा तो ऑटोमेटिकली अपने रास्ते को डाइवर्ट कर लेगा, सो that इनकी जो थोड़ी बहुत पॉपुलेशन बच गई है इसको किसी प्रकार की प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। इसको लेके पाकिस्तान से अक्सर खबरें आती हैं कि पाकिस्तान ने फिर से इसकी हंटिंग को अलाउ किया वगैरह वगैरह, बट वो चीज़ें काफ़ी अनफॉर्चुनेट हैं। नाउ यहाँ पर इसकी जो हैबिटेट की बात करते हैं तो हैबिटेट ये मेनली आपको मरुस्थलों में देखने को मिलती है, ठीक है, arid and the semi arid grasslands में आपको देखने को मिलती है, open country with with thorn scrubs, जहां पे मेनली आपको थॉर्न्स देखने को मिलते हैं। लेकिन साथ ही में ये आपको कुछ वेस्टर्न इंडिया में भी देखने को मिलता है, सेंट्रल इंडिया में भी और ईस्टर्न पाकिस्तान में भी देखने को मिल जाता है। इसकी जो साइट्स हैं देखिए, राजस्थान की डेजर्ट नेशनल पार्क सेंचुरी है, गुजरात की नलिया है, then Warora in Maharashtra and Bellary in Karnataka. लेकिन जो इंडिया में मैक्सिमम आपको बस्टर्ड देखने को मिलता है वो यहीं पर desert national park sanctuary Rajasthan में ही देखने को मिल जाता है। Please remember all these facts, it's a very very important bird. इसको लेकर सवाल कभी भी पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं वल्चर्स के बारे में। बहुत डिटेल में बात नहीं करूंगा, आपने अपने स्टैटिक नॉलेज में पढ़ रखा होगा वल्चर्स के बारे में कि इसकी कितनी तरह की स्पीशीज होती हैं। I think आपको मालूम होगा कि इंडिया में वल्चर्स की कम से कम 9 तरह की स्पीशीज जो कि पाई जाती हैं, आप जाके अपनी बेसिक बुक को रेफर कर सकते हैं। अब इसको लेकर क्या हुआ था कि हाल ही में जो हमारा मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट है, इसने बेसिकली वल्चर एक्शन प्लान को लॉन्च किया था 2020-2025 वाले को। तो ये उसके कुछ कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपके सामने मैंने मेंशन किए हुए हैं। आप प्लीज़ वीडियो को पॉज कीजिए और इन पॉइंट्स को ध्यान से देखिएगा, ठीक है। सबसे पहले तो आपका database on emerging threats to vulture conservation, establishment of 4 rescue centres in Pinjore, उसके बाद Bhopal, Guwahati and Hyderabad. Regulate the sale of veterinary non steroidal anti inflammatory drugs, जो कि माना जाता है कि जो कि वल्चर्स की डेथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, एनसैट्स, उनकी सेल को रेगुलेट करना है। Conservation breeding programmes for the red headed vulture and the Egyptian vulture, nation wide vulture survey होना जरूरी है हर 4 साल, and additional vulture conservation and breeding centre आने चाहिए इन सो एंड सो स्टेट्स में। तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं जो कि वल्चर्स के लिए भारत सरकार ने अनाउंस करी हैं। ये पूरा प्लान है जो कि हमारा अगले 5 सालों तक चलने वाला है। नेक्स्ट दोस्तों बात कर लेते हैं नारकोंडम हॉर्नबिल के बारे में। हॉर्नबिल को लेके अगेन UPSC पहले सवाल पूछ चुकी है और हॉर्नबिल एक ऐसा सवाल है जो कि इंटरव्यू पैनल में कई बार इंटरव्यूअर्स ने पूछा है फ्रॉम the, uh, candidates और बहुत ही कॉमनली इस सवाल को पूछा गया है। अब हॉर्नबिल में अगर आप देखें, इंडिया में कुल मिला के हॉर्नबिल की 9 स्पीशीज पाई जाती हैं और इसमें जो 4 स्पीशीज हैं ये आपको वेस्टर्न घाट्स में ही देखने को मिल जाती हैं। इसकी हैबिटेट याद करने का तरीका बड़ा सिंपल है। हॉर्नबिल्स आपको मेनली कहाँ देखने को मिलते हैं जानते हैं? हॉर्नबिल्स आपको मेनली देखने को मिलेंगे, यहाँ पर मैंने मेंशन नहीं किया हुआ है। हॉर्नबिल्स आपको दोस्तों मेनली देखने को मिलते हैं एवरग्रीन फॉरेस्ट के अंदर। एवरग्रीन फॉरेस्ट होंगे या फिर सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट के अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो ये यहाँ पर ही क्यों देखने को मिलते हैं? क्योंकि ये फ्रूगीफोर्स होते हैं, यानी कि ये मेनली या तो फ्रूट्स खाते हैं या फिर ये बेरीज खाते हैं, जिसकी वजह से ये मेनली ऐसे एरियाज में ही आपको देखने को मिल जाते हैं। वेस्टर्न घाट्स में आपको मालूम है क्या-क्या है, या तो एवरग्रीन फॉरेस्ट है या फिर सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट है। Now species of hornbill which are endemic to the Indian island of Narcondam in the Andamans, इनको कहा जाता है नारकोंडम हॉर्नबिल। नारकोंडम के बारे में आपने नाम सुना होगा, ये आपका पूरा अंडमान का मैप है, फिजिकल मैप मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है। और इस नारकोंडम, ये जो अंडमान का फिजिकल मैप है, इसके राइट साइड पे लोकेटेड है दोस्तों आपका एक तो है नारकोंडम आइलैंड, और इसी के नीचे आपको मालूम होगा there is something called as the Barren Island. तो नारकोंडम आइलैंड जो है अगेन आपको मालूम होगा एक डॉर्मेंट वॉल्केनो भी माना जाता है। इसी नारकोंडम आइलैंड पे आपको एक हॉर्नबिल की स्पीशीज देखने को मिलती है जिसको कहा जाता है नारकोंडम हॉर्नबिल। क्लियर है ये बात? इसका जो आईयूसीएन स्टेटस है ये एंडेंजर्ड है, इसको याद रखना है आपको। And it has been referred as the forest engineers. क्यों? क्योंकि ये एक तरीके से फॉरेस्ट में फार्मर का काम करते हैं, सीड्स को डिस्पर्स कर देते हैं ट्रॉपिकल ट्रीज की, जो कि अल्टीमेटली फॉरेस्ट को ग्रो करने में हेल्प करता है। तो ये भी एक काफी इंपॉर्टेंट चीज है, they are often called as the farmers of the forest. Next बात कर लेते हैं ग्रेटर एडजुटेंट स्टॉक के बारे में। अब स्टॉक्स क्या होते हैं? स्टॉक्स बेसिकली कुछ इस तरह के पंछी होते हैं जिनकी देखिए ध्यान से गर्दन भी काफी लंबी होती है और जिनके पांव काफी ज्यादा लंबे होते हैं, तो इनको कहा जाता है स्टॉक्स। अब इनको डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे बस्टर्ड से? बस्टर्ड की जो बॉडी होती है वो हॉरिजॉन्टली काफी लंबी होती है, लेकिन स्टॉक्स की बॉडी उतनी लंबी नहीं होती है। इसमें अगर आप ध्यान से देखेंगे एक बर्ड का जो स्पैन है वो बेसिकली थोड़ा वर्टिकली ज्यादा इसका बड़ा स्पैन है, इसीलिए इसको स्टॉक्स कहा जाता है। नाउ जो ग्रेटर एडजुटेंट स्टॉक है ना, ये स्टॉक्स की एक रेयरेस्ट स्पीशीज है जो कि भारत में देखने को मिलती है। और अगर आप देखें भारत में भी बहुत ही लिमिटेड एरियाज में ये पाई जाती है। भारत में केवल आसाम में और बिहार में आपको देखने को मिलती है। इसके अलावा इसका जो तीसरा ब्रीडिंग ग्राउंड है दुनिया में वो केवल और केवल कंबोडिया के देश में देखने को मिलता है। कंबोडिया का देश आपको याद होगा जो कि साउथ ईस्ट एशिया में देखने को आपको देश मिलेगा, वहां पर you can see the presence of the greater adjutant stork. अगर हम इसके आईयूसीएन स्टेटस की बात करें दोस्तों तो ये एक एंडेंजर्ड बर्ड है। और बिहार में क्या हुआ था कि कम्युनिटी पार्टिसिपेशन की वजह से इसकी जो पॉपुलेशन है इसमें काफी ज्यादा बढ़ोतरी देखने को मिली है, from 78 in 2007 to nearly 600 in 2020। आपके सामने ये खबर भी है, in Bihar farmers have taken it upon themselves to protect the endangered greater adjutant stork. तो ये वाली कहानी एक बड़ी मोटिवेशनल कहानी है फॉर दिस पर्टिकुलर स्पीशीज। और इसमें प्लीज ध्यान रखिएगा, ये वाला फैक्ट भी आपको ध्यान रखना है, ये वाला फैक्ट भी आपको ध्यान रखना है और ये वाला फैक्ट भी आपको ध्यान रखना है। तीनों चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं बहुत ही ब्रीफली ब्लू थ्रोटेड मैकॉ के बारे में। नॉट वेरी रेलेवेंट, लेकिन ये सुर्खियों में था बिकॉज ये माना जा रहा था कि ये विलुप्त हो चुका है। 1992 में शायद कहा गया था कि ये एक्सटिंक्ट हो चुका है, लेकिन सडनली इसकी एक वाइल्ड पॉपुलेशन की साइटिंग हुई है साउथ अमेरिका में। तो इसका आईयूसीएन स्टेटस अब क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, क्योंकि पहले ये एक्सटिंक्ट था लेकिन अब क्रिटिकली एंडेंजर्ड कहा जा रहा है। और इसकी जो हैबिटेट है ये सवाना ग्रासलैंड में आपको देखने को मिलती है या फॉरेस्ट में आपको देखने को मिल जाती है। ब्लू थ्रोटेड मैकॉ क्यों कहा जाता है? देखिए इसका जो गला है ये आपके सामने है, ये नीले रंग का गला है। It is a large parrot with plumage on its upper parts and turquoise long tail. इसकी जो टेल है ये भी काफी लंबी है और इसका जो रंग है ये टर्कोइज कलर का कलर है। तो turquoise very close to blue but not exactly blue, ऐसा कह सकते हैं। टर्कोइज एक तरीके से ब्यूटीफुल ब्लू कहा जाता है। और ये आपका जो ब्लू थ्रोटेड मैकॉ है ये सडनली दोबारा से रीअपियर हुआ है। दो तीन स्पीशीज और आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा, अगेन नॉट वेरी रेलिवेंट, लेकिन अमूर फैल्कन अक्सर सुर्खियों में रहता है, इसीलिए इसके बारे में बात तो करनी ही करनी है। अमूर फैल्कन देखिए ये रैप्टर माना जाता है। रैप्टर समझते हैं किसे कहा जाता है?
रैप्टर ऐसे पक्षियों को कहा जाता है जो कि अपने से बड़े जानवर को खाना प्रेफर करते हैं, ठीक है। Raptor basically belongs to that particular family जो कि अपने से बड़े वर्टिब्रेट्स को खाना प्रेफर करते हैं। ये कहाँ कहाँ पे पाया जाता है? अमूर फैल्कन एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पंछी है दोस्तों। इसकी मेनली ब्रीडिंग होती है साइबेरिया में और नॉर्दर्न चाइना में भी इसकी ब्रीडिंग होती है, लेकिन जब बहुत सर्दी पड़ने लगती है तो ये सदर्न अफ्रीका तक जाता है। जब ये सदर्न अफ्रीका तक जाता है तो असल में रास्ते में भारत के नागालैंड में स्टॉप ओवर करता है नियर द डोयांग लेक। तो अमूर फैल्कन भारत में स्टॉप ओवर करने के बाद सदर्न अफ्रीका की जर्नी की तरफ बढ़ता है। अब Pangti village in Nagaland is considered as world's Amur falcon capital. इसको प्लीज ध्यान रखिए। इसका स्टेटस लीस्ट कंसर्न है, इसकी पॉपुलेशन में कोई कमी नहीं है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये एक माइग्रेटरी पंछी है, ठीक है, और इसका जो माइग्रेटरी रूट है वो भी अपने आप में काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं विलो वार्बलर के बारे में। This is the longest migrating small birds. बहुत छोटा पंछी है लेकिन बहुत लंबे डिस्टेंस तक माइग्रेट करने के लिए जाना जाता है। Usually seen in the European regions, it migrates to sub Saharan Africa during the early winters, sighted for the first time in India in Thiruvananthapuram. तो केरला में पहली बार साइट किया गया है और इसीलिए सुर्खियों में ये कहा गया था। इसके बाद पाइड कुकू है। Pied cuckoo not very very important, one of the few species that come to India in the summer, lays its eggs in the nest that belong to other birds. इसकी दो तरह की पॉपुलेशन है जो भारत में पाई जाती हैं, एक इसकी सदर्न पार्ट में पाई जाती है और दूसरा इसका नॉर्दर्न और सेंट्रल इंडिया में पाई जाती है। जो नॉर्दर्न और सेंट्रल इंडिया की पॉपुलेशन है वो माइग्रेट करती है, लेकिन जो सदर्न पार्ट की पॉपुलेशन है वो माइग्रेट नहीं करती है। इसको लेके हमारे wild life institute of India ने रिसेंटली एक स्टडी शुरू करी है ये जानने के लिए कि बेसिकली इसकी माइग्रेशन क्यों होती है, कैसे होती है, वगैरह वगैरह। बट ये बहुत रेलेवेंट नहीं है। हाँ, ये पहले वाला आपको प्लीज थोड़ा ध्यान रखिएगा, अमूर फैल्कन और आपका जो विलो वार्बलर है, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट स्पीशीज मानी जाती हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं दोस्तों मलायन जायंट स्क्विरल के बारे में। ये एक इंटरेस्टिंग स्पीशीज है। बेसिकली क्या हुआ है कि जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, जो कि भारत का ZSI है, इन्होंने ये कहा है कि जैसे जैसे आपके फॉरेस्ट खत्म होते जा रहे हैं और जलवायु परिवर्तन होता जा रहा है, उसने बेसिकली इन स्पीशीज की एग्जिस्टेंस के ऊपर एक बहुत बड़ा खतरा सामने ले आया है। इसका आईयूसीएन स्टेटस वैसे तो नियर थ्रेटेंड है, ठीक है, यानी कि इसकी जो अभी प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन हाँ जैसे जैसे फॉरेस्ट खत्म होते जा रहे हैं इसकी प्रॉब्लम बढ़ रही है। It is a herbivorous rodent. अगर आप ध्यान से देखेंगे एक चूहे की तरह लगता है ये, और इसकी पूंछ काफी लंबी है। It is a herbivorous rodent, तो ये केवल और केवल क्या खाता है, केवल हर्ब्स को खाता है। Found in the evergreen and the semi evergreen forest of the north eastern India. It is also called as the Malayan giant squirrel and it is a good forest health indicator species. आपने नाम सुना भी होगा अपने एनवायरमेंट इकोलॉजी में कि कुछ कुछ स्पीशीज को हम इंडिकेटर स्पीशीज कहते हैं, जो कि इंडिकेट करते हैं कि उस पर्टिकुलर टाइम पे क्या स्टेटस चल रहा है, क्या चीजें चल रही हैं, राइट। तो वो बता सकते हैं कि अब ये वाले जो स्क्विरल्स हैं ये किसी फॉरेस्ट की हेल्थ को बता सकती हैं।
अगर मान लीजिए कि इन स्पीशीज की संख्या कम हो रही है, इसका मतलब फॉरेस्ट की हेल्थ आपकी डिटीरियोरेट हो रही है, वो डाउन आ रही है। ये चीज़ों को आपको थोड़ा ध्यान रखना है। नेक्स्ट कहानी बात कर लेते हैं बटरफ्लाइज के बारे में। वेरी वेरी इंटरेस्टिंग। बटरफ्लाइज की आपको ज़्यादा स्पीशीज याद नहीं करनी है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि अगर आपके सामने आप देखेंगे ये वाला सवाल आया हुआ है, ये UPSC का क्वेश्चन है। Recently for the first time in our country which of the following states had declared a particular butterfly as the state butterfly? Arunachal, Himachal, Karnataka, Maharashtra. आपका जो जवाब है वो ऑप्शन नंबर डी था यहाँ पर। इनफैक्ट इसके अगले साल एक और सवाल पूछा गया था 2017 में कि बटरफ्लाइज की पॉपुलेशन की जो, अ, इंपॉर्टेंस होती है वो क्या रहती है। इसीलिए बटरफ्लाइज जनरली आपको ध्यान रखने काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब बटरफ्लाइज पिछले साल सुर्खियों में थे for this very very important reason. National butterfly का स्टेटस अभी तक किसी बटरफ्लाई को नहीं दिया गया है। एक सिटीजन्स के बीच में पोल करवाया गया था और उन्होंने तीन कंटेंडर्स को शॉर्टलिस्ट किया था। ये तीन कंटेंडर्स कौन से कौन से हैं? पहले वाला है आपका कृष्णा पीकॉक, दूसरे वाला है इंडियन जेजेबेल एंड तीसरे वाला है ऑरेंज ओकलीफ। ये तीनों को शॉर्टलिस्ट किया गया है, लेकिन फाइनलाइज अभी तक कोई भी बटरफ्लाई नहीं करी गई है। आप यहाँ पे देखिए कृष्णा पीकॉक बेसिकली आपको देखने को मिलती है हिमालयन रीजन में। Indian Jezebel, it deters its predators with its flashy wing colours and it can be spotted in the gardens and other lightly wooded areas. इसके बाद ऑरेंज ओक लीफ है, जिसको कि डेड लीफ भी कहा जाता है for its ability to camouflage as a dry autumn leaf. ये तीनों की तीनों बेसिकली आपकी तगड़ी कंटेंडर्स बनी हुई हैं for the national butterfly status. हर की अलग-अलग विशेषता है जो कि आपको ध्यान रखनी है। कृष्णा पीकॉक हिमालयाज में पाई जाती है, इंडियन जेजेबेल अपने प्रेडेटर को अपने फ्लैशी विंग से डराती है और orange oak leaf basically camouflage के लिए बहुत फेमस मानी जाती है। इसका जो प्रेजेंस है आपको मेनली वेस्टर्न घाट्स में देखने को मिलता है and in the central, northern and the north eastern parts. Indian Jezebel दोस्तों सबसे कॉमनली आपको ऑलमोस्ट इंडिया में हर जगह देखने को मिल जाती है। रही बात गोल्डन बर्डविंग की, ये एक हिमालयन बटरफ्लाई है एंड इंडियाज लार्जेस्ट बटरफ्लाई भी इसी के पास दर्जा दिया गया है, गोल्डन बर्डविंग के पास। Please remember this very very important species of the butterfly, right. Next and the last, बस थोड़ी सी अब, अ, वीडियो बच गई है, ब्रह्मा कमल फ्लावर। ये रिसेंटली क्या हुआ है कि ब्रह्मा कमल का जो फ्लावर था ये इसकी ब्लूमिंग हुई थी in the Uttarakhand Chamoli district और इसीलिए हम इसको कवर कर रहे हैं। इसकी खास बात क्या है, ये काफी अ-, अन्य फूलों से काफी अलग तरीके से काम करता है। It is known to bloom after sunset and blooms just once a year. तो साल में केवल एक बार ब्लूमिंग होती है, लेकिन ये सनसेट के बाद ब्लूमिंग होती है। It is the king of the Himalayan flowers and the state flower of Uttarakhand as well. It is highly valued in Tibetan medicine and Ayurveda, क्योंकि माना जाता है कि इसमें कई सारी हीलिंग प्रॉपर्टीज हैं जो कि आपके कट्स और ब्रूजेस को ट्रीट कर सकती हैं। इसका नाम भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, ब्रह्मा कमल फ्लावर, ठीक है, याद रखिएगा। It is the state flower of Uttarakhand, not of Himachal Pradesh. Please remember this. Next, कुछ इन्वेजिव स्पीशीज थी जो कि सुर्खियों में थी और इनफैक्ट इसमें जो ये वाली इन्वेजिव स्पीशीज है woolly white fly, when I am making the video with you, ये फिर से एक बार सुर्खियों में आ चुकी हैं बिकॉज हमारे जो आंध्र प्रदेश के कई सारे क्रॉप्स हैं जो कि इससे अफेक्ट होना शुरू हो चुके हैं। ये एक इन्वेजिव एग्जॉटिक पेस्ट है कैरेबियन ओरिजिन का। कैरेबियन कहाँ पे देखने को मिलता है? Caribbean you can see on the eastern side of the northern American continent. तो वहाँ से ये एक इन्वेजिव पेस्ट है जो कि भारत में एंट्री ले चुकी है। ये कैरेबियन आइलैंड्स, कैरेबियन आइलैंड्स का और आसान तरीका बताऊं, वेस्ट इंडीज का नाम सुना होगा आपने क्रिकेट टीम का, तो वहाँ से ये आई हैं, ठीक है। Through the transportation of infested seedlings spreading in backwaters of Kerala, ये लास्ट ईयर की खबर थी, लेकिन अब आपको मैंने बताया कि ये आंध्र प्रदेश में भी आपको देखने को मिल रही हैं। Lady bird beetles are found to be the biological weapons against this pest. इसको खत्म करने के लिए आपको लेडी बर्ड बीटल्स का इस्तेमाल करना पड़ता है, राइट। व्हाइट फ्लाई क्या है? व्हाइट फ्लाई ध्यान से रखिएगा, नाम सुन लीजिए, ये इन्वेजिव पेस्ट है। सो व्हाइट फ्लाई दोस्तों दिस इज अ पेस्ट। इसको खत्म करने के लिए आपने ये वाली लेडी बर्ड बीटल्स आपका बायोलॉजिकल वेपन है जो कि इस पेस्ट के अगेंस्ट काम करती है। इसके बाद white grub insect larvae, agricultural pest which affects the sugarcane crop, yellowing and the wilting of leaves and causes damage to the base of the shoot, ये वाला काम करता है आपका white grub insect larvae. And charu mussel, invasive mussel which is again native to South and Central American coast, spreading in the backwaters of Kerala. ये क्या है? ये वहाँ के जो फिशरमैन हैं उनको काफ़ी तंग कर चुकी है बिकॉज ये वहाँ की मछलियों को काफ़ी प्रॉब्लम कर रही है। It is threatening the livelihood of fisherman engaged in the molluscan fisheries. और जो चारू मसल है इसकी स्प्रेड काफ़ी तेजी से हो रही है। और ये क्यों हुई है? 2017 में एक साइक्लोन आया था जिसका नाम था ओखी। उस साइक्लोन के चलते कहा जा रहा था कि ये वाली स्पीशीज भारत में एंट्री ले चुकी है। अब देखिए इसके आपको क्या-क्या याद करना है। चारू मसल का आपको ध्यान रखना है, south and central American coast पे पाई जाती है, और आपको वुली वाइट फ्लाई में ध्यान रखना है कि कैरेबियन आइलैंड से ये आपको देखने को मिली है। ये चीज़ें पीटी के लिए रेलिवेंट हैं, मेंस में कभी भी ऐसे सवाल नहीं पूछे जाएँगे। वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं दोस्तों, लेकिन जाने से पहले once again I would like to tell you कि Unacademy की सब्सक्रिप्शंस आज जो है कई सारे ऑफर्स खत्म होने वाले हैं। Today is the last day, twenty six में 35% डिस्काउंट अगर आपको लेना है दोस्तों तो use my code ANIUPSC and get extra 10% discount on the entire combo of GS and optional. और इसमें भी अगर आप देखें you will be getting printed notes worth rupees 10,000 mega offer, यानी कि आपका अगले साल के पीटी तक आपका Subscription वैलिड रहने वाला है। You can even go for a loan अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड अवेलेबल नहीं है, एंड 10% डिस्काउंट तो आपको मिल ही जाएगा। And not only this, Unacademy Combat में आप लोग हिस्सा ले सकते हैं जो कि हर रविवार को होता है, जिसमें अगेन टॉप 500, अ, जो रैंकर्स होंगे उनको Unacademy की तरफ से स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड करवाई जाएगी। On that note I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.